तो आपका जो प्रोडक्ट है अगर उसका रेट ढाई सौ से नीचे का है, मतलब सेलिंग प्राइस जो है वो आपने उसका Flipkart पे रखा हुआ है ढाई सौ से कम, तो आप ये स्ट्रेटजी यूज़ करके अपने प्रोडक्ट पे जो है वो प्रॉफिटेबिलिटी काफ़ी हद तक बढ़ा सकते हो। जैसे कि मैं आपको सिंपल सा एक फंडा दिखा देता हूँ। आपने देखे होंगे कुछ प्रोडक्ट, जैसे आ, मैं सॉक्स की बात कर लेता हूँ, मैंने ये एक और वीडियो में बताया भी था। जैसे मैं सॉक्स की बात करता हूँ, सॉक्स फॉर मेन, तो आप देखोगे मैक्सिमम जो प्रोडक्ट हैं यहाँ पर वो मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में जो है वो ऑर्डर करे जाते हैं। मैं इस पर एक बार फिल्टर लगाता हूँ प्राइस लो टू हाई, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। मान के चलिए ये एक प्रोडक्ट है, हम इसका चेक करते हैं। ये प्रोडक्ट है जो कि नाइन्टी फाइव रुपीज़ का है, बट यहाँ पर मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी दो आपको इसकी ऑर्डर करनी पड़ेगी। दैट मीन्स एक कस्टमर को मिनिमम दो पेयर जो है वो ऑर्डर करने पड़ेंगे। अब देखिए यहाँ पर कितनी अच्छी स्ट्रेटेजी, एक तो पचानवे रुपये का ये प्रोडक्ट दिख रहा है कस्टमर को, पहली चीज़। दूसरी चीज़, वो एक साथ दो प्रोडक्ट ऑर्डर करेगा तभी ऑर्डर सक्सेसफुल होगा, मतलब मिनिमम दो ही कर सकता है, वो तीन चार भी कर सकता है। तो दैट मीन्स पर ऑर्डर पे आपको यहाँ पर कितने रुपए कितने रुपए का ऑर्डर मिलेगा, ninety five into two, that means लगभग ये हो गया one ninety, yes one ninety rupees का ऑर्डर यहाँ पर मिनिमम मिलने वाला है। उसी तरीके से हम और भी यहाँ पर एग्जांपल देख लेते हैं। आ, ये वाले सॉक्स देख लेते हैं, ये वन फोर्टी थ्री के हैं और इसमें मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी नहीं है, राइट। हम कुछ और भी देख लेते हैं यहाँ पर। ये सेवेंटी एट रुपीज़ का सॉक्स है, बट इसमें भी मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी चार की है, राइट। तो ये लगभग दो सौ साठ, दो सौ सत्तर के आसपास का एक ऑर्डर आपको यहाँ पर मिलेगा, राइट। ऐसे ही आप हर प्रोडक्ट में ये चीज़ चेक कर सकते हो। ये चलिए सिंगल 151 का, आप खुद सोच सकते हैं सिंगल 151 का दिख रहा है, इसको कोई भी नहीं करेगा ऑर्डर, राइट। बट इसमें देखिए पैक ऑफ थ्री इन्होंने लिखा हुआ है, तो दैट मीन्स हो सकता है, बट ये फोटोज़ वगैरह में दिक्कत यहाँ पे मेरे को लग रही है, राइट। इसके अलावा ऐसे आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। तो ये सिर्फ इसी कैटेगरी में नहीं, आप अगर जैसे कोई भी लाइफस्टाइल कैटेगरी में डील कर रहे हो, जैसे मैं आपको कैटेगरी लिस्ट दिखा देता हूँ, ये कैटेगरी लिस्ट है, इनमें से आप किसी भी कैटेगरी या वर्टिकल में डील करते हो तो आप ये MOQ का यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर 2811 जो है वर्टिकल दे रखे हैं, राइट। तो मैं ये वाली लिस्ट जो है व्हाट्सएप चैनल पे अपडेट कर दूंगा, आप जाके वहाँ पर चेक कर सकते हैं, अपनी वर्टिकल यहाँ पर चेकआउट कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको सिंपल सा समझना है कि भाई मेरे कैटेगरी में ये अप्लाइड है या नहीं है, तो सिंपल सा फंडा है, अगर आप लाइफस्टाइल कैटेगरी में हो, फैशन हो गया, ब्यूटी हो गया, उन सब में आप इसको इस्तेमाल कर सकते हो, हेल्थ सप्लीमेंट्स वगैरह में भी इस्तेमाल हो जाएगा, राइट। जस्ट अ सेकेंड, हाँ।
तो लास्ट टाइम मैंने इस पर वीडियो बनाई थी और इसमें मैंने बताया भी था कौन-कौन सी कैटेगरी पे ये प्रॉपरली अप्लाई हो रही है। ये video है जो लास्ट वीडियो है जिसमें मैंने ग्यारह दिन पहले ये वीडियो अपलोड करी थी, बट इसमें बहुत सारे क्वेश्चंस थे, जैसे मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में तीन चार क्वेश्चन मुझे कॉमन आ रहे थे, जैसे शिपिंग को लेके शिपिंग कितना कितना होगा, कमीशन कितना कितना होगा, रिटर्न शिपिंग कितना कितना रहेगा। तो आप इस वीडियो में आए हो, that means या तो आपने ये वीडियो देखी है और आपके डाउट्स जो हैं वो रह गए थे वो सॉल्व करने के लिए आए हो, और या तो आप फ्रेश इस वीडियो को देख रहे हो। तो सिंपल सा मैं आपको बता दूं, अगर आपका प्रोडक्ट जो है वो ढाई सौ से नीचे का है तो आप उसमें मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी सेट कर सकते हैं, कम से कम उतना ऑर्डर करिए। उससे क्या होगा, जो शिपिंग है, रिवर्स शिपिंग है, कमीशन वगैरह में आपको डिस्काउंट मिलेगा। कितना कैसे मिलेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। शीट मैंने जो डाउनलोड करके रखी थी वो कहाँ गई, हाँ ये शीट है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में लोअर मार्केट प्लेस फीस और रिड्यूस्ड रिवर्स शिपिंग फीस लगने वाली है यहाँ पर, ठीक है। अब देखो सिंपल सा, इतना डीप में हमें जाने की ज़रूरत नहीं है, आप एक सिंपल फंडा से इसको समझ सकते हो। सबसे पहले शिपिंग चार्ज की अगर आप बात करते हैं तो देखिए, पहले आप जो भी प्रोडक्ट डिलीवर कर रहे थे, राइट, तो आप सिंगल प्रोडक्ट डिलीवर कर रहे थे, जैसे मैंने यहाँ पर बताया आप सिंगल एक सॉक्स डिलीवर कर रहे थे, राइट। तो ये सिंगल सॉक्स मान के चलिए आपका नाइन्टी फाइव रुपीज़ का था या वन हंड्रेड ट्वेंटी का, जितना का भी था, तो उस पर शिपिंग जो है वो उसके हिसाब से लग रही थी, राइट, क्योंकि एक सॉक्स पैक करोगे तो उसकी डायमेंशन अलग होगी, दस सॉक्स पैक करोगे तो उसकी डायमेंशन और वेट अलग होगा, ऑर्डर प्रोसेसिंग करते टाइम आपको वो देना ही पड़ेगा, तो शिपिंग उसके हिसाब से ही लगेगा। तो अब आप मान के चलिए, आप पहले एक एक ऑर्डर क्वांटिटी बेचते थे, अब आप क्या है दस का ऑर्डर क्वांटिटी आपने कर लिया तो उसके हिसाब से उस पर शिपिंग लगेगा, थोड़ा थोड़ा बहुत बढ़ जाएगा। मतलब देखिए सिंपल सी चीज़ें, पहले आप एक प्रोडक्ट बेचते थे तो पचास का मान के चलिए शिपिंग लगता था, तो अब अगर आप पाँच सात एक साथ करोगे तो इसका मतलब ये तो नहीं कि वो डायरेक्ट पंद्रह उसका मल्टीप्लाइड बाई पाँच सात हो जाएगा, ऐसा नहीं चलेगा। सिंपल सा क्या है कि उसमें आपका अब जो चार्जेस लगेंगे, सीरी वगैरह बोल दिया क्या मैंने कुछ <laughs> तो अब क्या है जो चार्जेस लगेगा आपका, वो आपका जो ऑर्डर की टोटल ऑर्डर का वेट है उस हिसाब से लगेगा।
Siri here. Let me know if I can help.
तो ये दस से पाँच रुपये ही ऊपर रहेगा पर ऑर्डर क्वांटिटी के हिसाब से, राइट। तो यहाँ पे शिपिंग चार्जेस में आपको काफ़ी अच्छा बेनिफिट मिल जाएगा। मैं इसको करके भी आपको दिखाऊंगा। कमीशन की बात करें तो कमीशन भी आपको पता है प्रोडक्ट के रेट के हिसाब से सेट होता है, फिक्स्ड प्राइस वगैरह जो रहता है प्रोडक्ट के रेट के हिसाब से सेट होता है। तो मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी मान के चलिए पहले आपका एक प्रोडक्ट एक सौ पचास का था तो एक सौ पचास के स्लैब के हिसाब से लगेगा। अब आपने मान के चलिए दस एक साथ बेच रहे हो और सौ का एक है तो ये हज़ार हो गया, तो आप हज़ार के हिसाब से उसमें जो है वो कमीशन लगेगा। रिटर्न शिपिंग में थोड़ा बहुत यहाँ पर चेंजेस है, ये यहाँ पर दे रखे हैं इन्होंने रिटर्न शिपिंग में क्या क्या चेंजेस होंगे। कहाँ गया, रिटर्न शिपिंग में क्या होगा, पहले मान के चलिए आपका हाँ ये मान के चलिए पहले जो रेट लगता था आपका वो वन थर्टी का लगता था पर प्रोडक्ट, जो एक प्रोडक्ट वापस आता था तो वन थर्टी रुपीज़ लगते थे। तो अब मान के चलिए आपका मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में दस ऑर्डर एक साथ वापस आए, तो ऐसा नहीं कि दस इंटू एक सौ तीस लगेगा, राइट। ये सिंपल पर प्रोडक्ट पे यहाँ पे अट्ठारह पॉइंट फाइव लगेगा और इन टोटल कितना मतलब अट्ठारह पॉइंट फाइव का लगेगा तो दस पे कितना हो जाएगा, ये दस पे लगभग वन एट्टी के आसपास हो जाएगा, राइट। तो वन एट्टी फाइव रुपीज़ आपको यहाँ पर शिपिंग लगने वाले। पहले कितने लगते थे, वन थर्टी, और अगर दस रिटर्न फॉरवर्ड शिपिंग में फॉरवर्ड ऑर्डर यूनिट्स दस हैं, वापस दस के मतलब ऑब्वियसली वो पूरे ऑर्डर वापस आ गए, तो ऐसा नहीं कि एक सौ तीस इंटू दस लग जाएगा, आपको लगेगा ही वन एट्टी फाइव। तो थोड़ा का ही अंतर है, राइट, बट एक साथ दस प्रोडक्ट का आपका लेन देन हो रहा है। पाँच होंगे तो बयानबे का लगेगा, राइट, और सिंगल इतने में लगेगा, बट ये सिंगल के लिए काम नहीं कर रहा है क्योंकि यहाँ पर मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी की बात हो रही है। तो ये हो गई reverse shipping की, फॉरवर्ड शिपिंग मैंने बता दिया, कमीशन मैंने बता दिया। अब इसको हम कैलकुलेट करके भी दिखा देते हैं क्योंकि कुछ सेलर कहते हैं सर इसको आप कैलकुलेट करके दिखाइए, तो वो भी मैं बता देता हूँ। उससे पहले मैं बता देता हूँ आपको यहाँ पे कि आपका कोई जो भी यहाँ पर कैटेगरी है आपकी, यहाँ पे आप वर्टिकल अपना चेक कर सकते हैं, अपना वर्टिकल आप यहाँ पर देख के चेक कर सकते हैं। मैं इसको चलिए मैं इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में ही दे दूंगा, व्हाट्सएप चैनल पे भी डाल दूंगा, व्हाट्सएप चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, राइट। तो ये वर्टिकल्स हैं जिनमें आप अपना चेक कर लिए। जैसे हेयर ऑयल वर्टिकल है तो यहाँ पे एलिजिबल लिस्टिंग प्राइस आपका ढाई सौ से नीचे होना चाहिए, तभी वो एलिजिबल होगा MOQ के लिए। बट MOQ set करने के लिए भी, मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी सेट करने के लिए भी आपको पर ऑर्डर कम से कम एक सौ दस रुपये का, कम ज़्यादा से ज़्यादा आप एक सौ दस ही रख सकते हो, राइट। ऐसा नहीं कि आपने ढाई सौ रखा है और ढाई सौ इंटू आप तीन प्रोडक्ट एक साथ बेचोगे, ऐसा नहीं होगा। ये एलिजिबिलिटी है, एलिजिबल होने के लिए आपका रेट इतने से नीचा होना चाहिए एंड थ्रेशोल्ड लिस्टिंग प्राइस इतना है, मतलब इतना आपका प्रोडक्ट का प्राइस आपको रखना पड़ेगा। वो कैसे, वो मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। उसके बाद मिनिमम आप अगर मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी आप सेट कर रहे हो तो मिनिमम दो करना पड़ेगा, ऑब्वियसली एक तो सिंगल ही हो जाएगा, तो दो मिनिमम कर सकते हैं आप। और मैक्सिमम आप कितना कर सकते हैं वो भी यहाँ पर दे रखा है। ऐसा नहीं कि आप हेयर ऑयल बेच रहे हो और मिनिमम दो और मैक्सिमम आप दस बोल रहे हो कि दस ऑर्डर करो, नहीं, मैक्सिमम आप चार ही रख सकते हो। सॉक्स में आप मिनिमम दो मैक्सिमम चार रख सकते हो, कैप में आप मिनिमम दो मैक्सिमम चार रख सकते हो। तो इस तरीके से आप ये लिस्ट चेक करके भी डाल सकते हो। वैसे लिस्ट चेक करने की ज़रूरत नहीं, लिस्टिंग में आप जाएंगे तो वहाँ पर आप डालोगे तो वो एलिजिबल नहीं होगा, तो वो ऑटोमेटिक आपको बोल देगा कि आपका एलिजिबल नहीं है प्रोडक्ट। अब देखो लिस्टिंग में आप जाओगे, मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में जाओगे तो सिक्सटी वन लिस्टिंग यहाँ पे एलिजिबल है, राइट। एलिजिबल क्यों है? क्योंकि इनकी देखिए लिस्टिंग प्राइस अपने अपने वर्टिकल के हिसाब से कम है, राइट, लिस्टिंग प्राइस।
ठीक है। तो यहाँ पर बेनिफिट्स भी बताया गया, पर ऑर्डर आप यहाँ पर कितना बचा सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर रिकमेंडेड प्राइस एंड क्वांटिटी भी बताया गया है कि हंड्रेड पर यूनिट आप रख रखिए इसका, और मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी आप इसका दो रखिए। आप चाहें तो इसको अप्लाई कर सकते हैं, आप चाहें तो इसको एडिट कर सकते हैं, राइट। इस तरीके से रहेगा। या आप यहाँ पर एडिट लिस्टिंग में जाके भी इसका क्या कर सकते हैं, यहाँ पर मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी सेट कर सकते हैं। देखिए आ गया, एक दो या तीन आप रखना चाहें रख सकते हैं, बट उसके लिए आपको रेट को भी मॉडिफाई करना पड़ेगा, रेट इतना ही रखने से नहीं चलेगा। तो इस तरीके से मेरे हिसाब से ये बहुत बेनिफिशियल है उन सेलर्स के लिए जिनके जो प्रोडक्ट रेट है वो ढाई सौ से नीचे हैं, क्योंकि देखो ढाई सौ ढाई सौ पे आपका प्रोडक्ट रेट रहता है और आप एक एक प्रोडक्ट बेचोगे ना तो शिपिंग उसमें जुड़ेगा वगैरह, उसमें रिवर्स शिपिंग हो गया, कभी-कभी उसमें कमीशन जुड़ेगा, तो आपकी प्रॉफिटेबिलिटी नहीं बनने वाली। तो मेरा जितना तजुर्बा है इस चीज़ को लेके, तो आई गेस अगर आप मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में काम करते हो तो हंड्रेड परसेंट आप अपने प्रोडक्ट में प्रॉफिटेबिलिटी ले सकते हो। हाँ, कई सेलर मुझे कह रहे थे सर रिवर्स में दिक्कत होती है इसमें, तो ऑब्वियसली रिवर्स में दिक्कत होगी क्योंकि क्वांटिटी में जब गेम होता है तो रिवर्स में कई बार ऑर्डर चोरी हो जाता है वगैरह वगैरह, तो उस चक्कर में आपको यहाँ पर क्लेम करने पड़ेंगे। सेम क्लेम आप, क्योंकि ऑर्डर आईडी तो एक ही जनरेट होगी ना, तो आप उस ऑर्डर आईडी का जो है क्लेम कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि हर ऑर्डर हर क्वांटिटी के लिए आपको अलग अलग करना पड़ेगा, ठीक है। सिंपल आप यहाँ पे कैलकुलेटर में जाइए, कोई मुझे कह रहा था सर आप कैलकुलेटर में शो करिए, तो देखिए सिंपल है, आप एक माइंडसेट रखिए कि पहले मान के चलिए आपका एक प्रोडक्ट है डेढ़ सौ रुपये का, चलिए इसको लेके चलते हैं कि मान के चलिए यहाँ पर हमारा कोई भी एक प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट है एक सौ इक्यावन रुपये का, ठीक है। तो अब इस पे जो रेट अप्लाई होगा वो एक सौ इक्यावन के हिसाब से होगा, राइट। ये सारे रेट्स इस पे लगेंगे। बट मान के चलिए आपने इसमें मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी दो डाल दी, ठीक है। तो अब जो कस्टमर ऑर्डर करेगा वो एक सौ इक्यावन का तो ऑर्डर नहीं करेगा ना, अब वो कितने का ऑर्डर करेगा, सीधे करना होगा उसको, तो वो दो सौ इक्यावन into two three hundred three hundred two, right. तो अब वो जो मिनिमम ऑर्डर भी करेगा वो तीन सौ दो रुपये का करेगा, तो आप पे जितने भी चार्जेस लगेंगे वो तीन सौ दो के हिसाब से लगेंगे, राइट। तो ऑब्वियसली मार्केट प्लेस फीस थोड़ा सा बढ़ जाएगी, कमीशन थोड़ा सा बढ़ जाएगा, शिपिंग थोड़ा सा बढ़ जाएगा, फिक्स फी थोड़ा सा बढ़ जाएगा, राइट। ये सब चीज़ें होनी ही होनी है। बट इसमें सबसे अच्छा फ़ायदा ये होगा कि आपकी प्रॉफिटेबिलिटी यहाँ पे काफ़ी अच्छी बन जाएगी। वहीं आप तीन ऑर्डर क्वांटिटी का डालते हैं तो लगभग ये कितना बनता है, तीन सौ साढ़े चार सौ के आसपास का बनता है, एग्जैक्ट फिगर मैं नहीं ले रहा हूँ, फोर फिफ्टी थ्री का लग रहा है। तो यहाँ पे तीन प्रोडक्ट आपके एक साथ सेल हो रहे हैं, राइट। तो आप उस हिसाब से यहाँ पे सेटलमेंट देख सकते हो कितना बन रहा है। आप देखो तीन में सेटलमेंट आपको बन रहा है दो सौ चालीस रुपये का, राइट, टू फोर्टी, और एक में देख लेते हैं कितने का बन रहा है, वन फिफ्टी।
देखिए एक में बन रहा है माइनस फोर्टी नाइन, तो आप अंदाज़ा लगा लो एक में माइनस फोर्टी नाइन और तीन में टू फोर्टी रुपीज़, कितने का गैप है, कम से कम यहाँ पे तीन सौ रुपये का गैप आ जा रहा है तीन प्रोडक्ट MOQ तीन सेट करने में। तो आप जो भी मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी सेट करोगे या करना चाह रहे हो कुछ भी, तो आप देखो कि सिंगल प्रोडक्ट का रेट आपको कितना रखना है और उसके हिसाब से मान के चलिए तीन का रेट, तीन आप मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी रखना चाहते हो तो तीन से उसको मल्टीप्लाई कर दो, जो रेट आएगा उसी को आप अपने प्रोडक्ट का रेट लेके चलो, क्योंकि उसी पे सब कुछ लगना है, लिस्टिंग उसी पे मार्केट प्लेस फीस, उसी पे शिपिंग फीस, उसी पे सब कुछ यहाँ पर रिवर्स फीस वगैरह लगने वाला है, क्योंकि कस्टमर उसी पे बिलिंग करने वाला है, राइट। ये इस तरीके से है जैसे पैक ऑफ चार देते हो आप, पैक ऑफ थ्री देते हो, ये इसी तरीके का फंडा होने वाला है। बाकी पैक ऑफ में उतना बेनिफिट नहीं होता है जितना बेनिफिट इसमें मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी में होने वाला है। तो ऑब्वियसली ढाई सौ से नीचे आपका प्रोडक्ट है तो आप डेफिनेटली इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करिए, ये शीट का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। प्लस ये वाली शीट भी मैं आपको दे दूंगा, इसमें कुछ टर्म्स एंड कंडीशन लिखी है, इनको भी आप पढ़ सकते हैं। यहाँ पे समझ में नहीं आता है आप मेरी टीम को कॉन्टैक्ट करके समझ सकते हैं। फर्स्ट कमेंट में मेरी टीम का नंबर मिल जाएगा। आई होप मैंने सारी चीज़ें इसमें कवर कर दी हैं। मैंने इसमें कमेंट्स भी पढ़े थे आप लोगों के और मैं हर एक कमेंट पढ़ता हूँ, आज तक कोई कमेंट ऐसा नहीं रहा जो मैंने नहीं पढ़ा होगा। तो मैंने इसमें सारी चीज़ें चेक कर ली थी और कन्फ्यूज़न वहीं पर थी कि सबको लगा एक मिनिमम ऑर्डर क्वान्टिटी में एक पे इतना होता है तो दो पे कितना होगा, तो सिंपल दो को आप एक ही लेके चलो, राइट। वो क्योंकि ऑर्डर आईडी तो एक ही जनरेट होने वाली है, ठीक है। तो आई होप अब ये पूरा क्लियर हो गया होगा फंडा, अभी भी क्लियर नहीं हुआ है तो कमेंट कर देना, मैं उसका जवाब देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। Till then thank you very much, keep selling on Flipkart.